जब मार्केट में बहुत सारे न्यूज़ आए, पॉजिटिव नेगेटिव सब तरह के, और आपको पता ना चले कि क्या करना चाहिए अपने पोर्टफोलियो के बारे में, ट्रेडिंग के बारे में, तब आ, हम बोलते हैं ना इंग्लिश में कि we should go back to the basics. बहुत ही सरल कर दीजिए अपने एनालिसिस को। सो, अगर आपको पता नहीं है कि आगे का nifty का मूव क्या हो सकता है, ट्रेंड क्या हो सकता है, तो सिर्फ अगले तीन मिनट के लिए मेरे साथ ये ये एनालिसिस कीजिए। ये एनालिसिस बहुत ही सरल है। तो चलिए देखते हैं लास्ट कुछ दिनों में क्या हुआ। लास्ट कुछ दिनों में गवर्नमेंट की तरफ से मार्केट में बहुत सारी अच्छी न्यूज आई। एक, मोदी जी ने हमें प्रॉमिस किया कि 99% ऑफ जो भी जो भी आइटम्स है वो 18% के gst के स्लैब के अंडर लाएंगे। उसके बाद कल अरुण जेटली जी ने बताया कि वो 80,000 करोड़, 80,000 प्लस समथिंग करोड़ इन्फ्यूज करना चाहते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक्स में। बहुत ही अच्छी न्यूज थी, बहुत ही बढ़िया न्यूज थी। इसके इसके वजह से मार्केट फट जाना चाहिए था। उसके साथ साथ आज जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है आज 54 डॉलर पे चल रहा है और अपना जो रुपया है उसका एक्सचेंज रेट यूएसडी आईएनआर एक dollar is equal to seventy rupees के आसपास चल रहा है। ये सारी न्यूज के वजह से मार्केट को बहुत ऊपर जाना, मार्केट ऊपर गया लेकिन उसको बहुत ही ऊपर चले जाना चाहिए था। उसने 11,000 को सिग्निफिकेंटली क्रॉस कर देना चाहिए था, जबकि हमने देखा जब भी मार्केट 11,000 के करीब आता है वहां से कुछ ना कुछ होता है और मार्केट वहां से रिट्रैक्ट करता है। मार्केट ने 11,000, 11,100 सिग्निफिकेंटली क्रॉस कर ही नहीं पा रहा और ये संकेत है कि मार्केट में एक अंडर करंट बेरिश नेचर है, एक अंडर करंट मंदी की संभावना लगती है मार्केट में ये एनालिसिस के द्वारा। उसके साथ साथ मैं और एक बात बता दूं कि यह है nifty, nifty का चार्ट। nifty अगस्त में, ठीक है, अगस्त में 11,700 था और वो अक्टूबर में 10,000 था। सो दो महीने में nifty ने 1700 पॉइंट्स की गिरावट दी थी और इसी के बाद 25 अक्टूबर से अभी तक, अभी भी दो महीने हो चुके हैं और nifty सिर्फ 800 पॉइंट चढ़ा है। देखिए सेम अमाउंट ऑफ टाइम में एक गिरावट के वक्त 1700 पॉइंट और ऊपर जाते वक्त 800 पॉइंट। ये और एक संकेत है कि nifty में एक अंडर करंट मंदी है और आज एक बहुत ही पिवटल डे हो सकता है, क्योंकि कल ही अरुण जेटली जी ने बताया था कि वो चाहते हैं, ठीक है कि उनको पार्लियामेंट्री कमेटी से, पार्लियामेंट से नॉट चाहिए कि करना करेंगे कि नहीं करेंगे, कि गवर्नमेंट चाहता है कि अस्सी हजार करोड़ पब्लिक सेक्टर बैंक्स में डालना चाहते हैं, आज मार्केट उसमें कुछ रिएक्शन नहीं आया, मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव था और वहां से मार्केट राउंड अबाउट 130 पॉइंट्स, 130 पॉइंट नेगेटिव nifty और बैंक nifty आज दो सौ, अढ़ाई सौ पॉइंट नेगेटिव जाके थोड़ा सा बाउंस बैक दिया है। आज का दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है nifty के नेक्स्ट ट्रेंड के लिए। हम मानते हैं कि इस सब के एनालिसिस के बाद हम मानते हैं कि nifty 11,100 के ऊपर नहीं टिक पाएगा, 11,000 के सिग्निफिकेंटली ऊपर नहीं टिक पाएगा और यहाँ से nifty अपना जो डाउन ट्रेंड है, नीचे की गिरावट, वो फिर से स्टार्ट कर देगा। तो अगर आपका पोर्टफोलियो है तो बचाए रखिए। अगर आप ट्रेड और, और अगर आपको सम, समझते हो आपकी कैसा करना चाहिए तो वो बचाए रखिए। अगर आप ट्रेडर है, अपना एनालिसिस लगाइए और इस पॉसिबल नेक्स्ट मूव का फायदा उठाइए। Thank you very much, enjoy trading और enjoy investment. See you guys.